हेलो चिल्डरेन, बी रेडी विथ अवर संशाइन बुक और ओपन टू पेज नंबर वन सेवंटी फाइफ राइड दाउन टोड़ेट और सी डव्यू अन्दर टॉब बच्चों देखेंगे हमें यहाँ पर क्या एक्टिविटी करनी है fill in the missing numbers हमें यहाँ पर missing numbers लिखने है missing numbers मतलब यहाँ पर जो train है उसमें ये circle में जो number नहीं लिखे है वो numbers हमें लिखने हैं सबसे पहले है 4141 number यहाँ पर जो circle है उसमें number missing है यहाँ पर है number 4343 यहाँ पर circle में ये डिपबे में number नहीं लिखा है यहाँ पर जो डिपबा है उसमें भी number नहीं लिखा है हमें जो डिप पे बर्स नहीं लिखे है वहाँ पर हमें missing numbers लिखने है सबसे पहले यहाँ पर है number 4141 4141 के बाद कौई सा number आता है? Number 4242 4141, 4242, 4343 यहाँ पर लिखेंगे number 4444 44 के बाद कौई सा number आता है? Yes, correct number 4545 तो यहाँ पर हमने लिखे numbers 4141, 4242, 4343, 4444 and 4545 तो यहाँ पर आपको missing numbers लिखने हैं और यहाँ train को आपको complete करना है आगे देखते हैं अरे, यहाँ पर हमने train देखी यह क्या है? plane और यहाँ पर यह पीछे क्या है? clouds हमें clouds में number लिखने हैं सबसे पहले यहाँ पर यह कौन सा number है? 4646 यहाँ पर कुछ लिखा है? नहीं यह है number 4848 और यह दो जो clouds हैं उसमें पी number नहीं है हम यहाँ पर missing numbers लिखेंगे सबसे पहले यहाँ पर यह कौन सा number है? Which number is this? 4646 46 के बाद कौन सा number लिखेंगे? 4747 4848 48 के बाद हम यहाँ पर कौन सा number लिखेंगे? 4949 49 के बाद कौन सा number लिखेंगे? Correct 5050 तो यहाँ पर हमने numbers देखे 4646 4747 4848 4949 5050 तो बच्चों यहाँ पर यह clouds में number लिखेंगे और clouds को complete करेंगे अब यहाँ के देखते हैं यहाँ पर कौन से कौन से numbers है? अरे, यह क्या है? फ्लावर अभी हमें फ्लावर में missing numbers लिखने हैं सबसे पहले यहाँ यहाँ पर है number 5151 यहाँ पर फ्लावर में number लिखा है नहीं यहाँ पर भी नहीं है यहाँ है number 5454 और यहाँ पर फ्लावर खाली है इसमें भी कोई number नहीं है तो हम लिखेंगे number 5151 के बाद कौन सा number लिखेंगे? 5454 लिखा हुआ है यहाँ पर हम लिखेंगे number 5555 यहाँ पर हमने numbers देखें 51, 51, 52, 52, 53, 53, 54, 54 and number 5555 so write down numbers 51 to 55 and complete these flowers now next देखें यह pattern में क्या लिखा है यहाँ पर है number 5656 तो बच्चों अभी आपको पता चल गया कि हम यहाँ पर कौन सा number लिखेंगे? 5757 5757 के बाद यहाँ पर हम लिखेंगे number 5, 8, 58, 59, 59 और यहाँ पर हम number लिखेंगे 6060 तो हमने यहाँ पर numbers देखें 5656, 5757, 5858, 5959 and 6060 आपको यहाँ पर missing numbers लिखने हैं और यहाँ page को complete करना है ओके चिल्डन, now turn to page, page number 176 राइड आउं today's date and see W on the top क्या करेंगे हम यहाँ पर? Join the dots from 1 to 70 and color the picture हमें यहाँ पर कौन से dot को join करना है? numbers 1 to 70 और यहाँ पर color करना है so everyone be ready with your color box one कहाँ है? ढूनेंगे, ढूनेंगे, ढूनेंगे one, one, one अरे यह रहा one तो one से हम start करेंगे ठीक है? one, two, three, four, five, six, seven यह इसकी back है? nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen यह इसका पर आने वाला है आगे और यह इसकी tail है ओके? देखिए twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine यह इसकी tail complete हो गई है आप हम इसके परों की तरफ जाएंगे thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty forty, forty-one, forty-two यह इसके पर है forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty देखा आपने यहां तक इसके पर कम्प्लीट हो गए है अब हम इसकी आगे से बोडी मिनाने वाले हैं fifty के बार? fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty okay अब हम इसका फेस बनाने वाले हैं यह देखिए sixty-one, sixty-two, sixty-three यह इस बन रहे है sixty-four, sixty-five two years होते हैं ना तो sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy यह हमारा कंगारू complete हो गया है अब हम इसमें कलर करने वाले हैं तो इसमें कौन सा कलर होता है? इसमें होता है ब्राउन कलर चें, तो इसमें हम करने वाले हैं, ब्राउन और दूसरा कलर लेंगे यह, इससे हम शेलिंग दोएंगे, ओके, तो पहले हम ब्राउन कलर लेते हैं और इसकी बैक साईट की बौड़ी को ब्राउन कलर करते हैं इस तरह से आप इसको color करेंगे बाहर नहीं नीकालेंगे नीकटी color करेंगे इस तरह से हम color करते जाएंगे पहले outline कर लेते हैं ताकि हमारा color बाहर नहीं नीकले कंगारू का आगे बैग जो होता है उसमें वो अपने बेबी को रखता है और बहुत तेज दोरता है कंगारू पता है आपको बहुत तेज दोरता है यह इसकी टेल में कलर हो गया इदर भी हम पहले आउटलाइन कर लेते हैं तो हमारा कलर बाहर नहीं निकलेगा यह देखिए कितना अच्छा कलर हो रहा है ओके यहां पर हम इसको डबल कर देते हैं यहां पर अब हम दूसरा कलर यूज़ करेंगे यह देखिए हम यह आगे की तरफ यह कलर यूज़ करते हैं यह इसके हैंड्स में कलर हो रहा है कि अब इसकी यह लैक्स में कलर कर लेते हैं अब डार्क लाइट आप जैसा चाहें वैसा कलर कर सकते हैं इसके बेबी में हम थोड़ा सा पिंग कलर कर देते हैं क्योंकि स्मॉल बेबी है तो ब्राउन एंड पिंग कलर मिक्स होता है उसमें तो हम इसमें थोड़ा सा पिंग कलर करते हैं और इसके इयर्स को ब्राउन करते हैं लाइट ब्राउन शेड किया है हमने यह इसके बैग को भी हम कलर कर रहे हैं अब हम ब्राउन कर लेते हैं और इससे थोड़ी थोड़ी ऐसे शेडिंग कर देते हैं अब इसके इसके प्यार में कलर करते हैं ठीक यह हमारा अंगारू का प्यार हो रहा है ओके यह हमने थोड़ा शेडिंग दिया है और इस शेडिंग से यह और भी सुन्दर लगेगा अब इसके प्यार में कलर करते हैं इसके प्यार में कलर हो रहा है हमने यह पर टू-टू कलर से शेडिया है अब इसके एर्स और फेस में कलर करते हैं यह इसके दूसरे एर में भी हमने कलर कर दिया यह हमारा कंगारू तो कम्प्लीट हो गया अब हम करेंगे सन में कलर सन में हमने थोड़ा रेड कलर लिया है अब हम औरेंज कलर लेंगे यह हमने इसमें शेडिंग किया है औरेंज कलर से और इसके जो किरने आ रही है लाइट की उसमें भी हम औरेंज कलर कर देते हैं कि अपर यह हम यहां पर बलुडर से इसका शेडिंग इसका शेडिए स्काइब दिखाने वाले हैं और क्लाउड्स दिखाने वाले हैं यहां पर लाइट कलर करते जाएंगे उपड़ डाप किया हमने नीचे थुद्ध लाइट कलर करेंगे हुए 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 हमारा सम इसके आसपास हम थोड़ा सा यलो कलर में कर देते हैं जब हम स्काइमें समको देखते हैं तो वह हमको औरेंज रेड और यलो किनों शेर्स में दिखाई देता है हम इसके नीचे हम मिट्टी है जो सैंड है और ग्रीनरी कुछ भी दिखा सकते हैं तो हम इसके नीचे ग्रीन कलर कर देते हैं हुआ है यह हमने लाइट ब्लू कलर कर दिया है इदर यह हमारी सीनरी कंप्लीट हो गई है आप अपने पेज नमबर 176 पे यह कंगारू कंप्लीट कर लीजिए अच्छा आपकी हेलो कलर बुक में पेज नमबर 3 में वेल फिश में कलर करने वाले हैं उपर क्या रिखा है दो यू नो दैट दा ब्लू वेल इस दा लार्जेस्ट अनिमल ऑन अर्थ कलर दा वेल अड़ वेल अड़ वेल अलसो तो आज हम ब्लू वेल में कलर करने वाले हैं आपको पता है ब्लू वेल सबसे बड़ी अनिमल है ओन अर्थ हम सबसे बड़ा जो अनिमल है उसको कौन समझते हैं किसको समझते हैं आप सबसे बड़ा अनिमल elephant को क्योंकि आप उसको देखते हैं लेकिन जो blue whale है हो seven elephants को line में खड़ा कर देंगे इतनी बड़ी होती है ओके तो अब हम blue whale को color करेंगे ओके यह हमने किया है blue whale को color यह देखिए यह हम blue whale को color कर रहे हैं इस तरह से बाहर निकाले बिना हम blue whale को color करेंगे यह हमारी blue whale color हो रही है आइस में नहीं करेंगे ओके आइस में हम color नहीं करेंगे यह प्रूबे नहीं करेंगे आइस में नहीं करेंगे यह प्रूबे नहीं करेंगे यह देखिए बाहर निकाले बिना neatly color करेंगे यह फिंस को भी color करेंगे अब हम पानी में भी waves में color करेंगे यह हमने किया है पानी में color इस तरह से पानी में भी color करेंगे पानी में भूत सारी फिश होती है small and big लेकिन सबसे बड़ी फिश होती है blue whale अब हम इसको थुड़ा सा ऐसे light color से shading भी दे देंगे हम यह हमारी shading हो रही है ठीप इस तरह से हमारी blue whale complete हो गई देखा आप में हमारी blue whale complete हो गई ओके चिल्डरन हमारी फिश कम्प्लीट हो गई है आपके पास color available हो आप उससे कर लेना या blue color भी कर लेना और इसमें brown color जो दीख रहा है आप भी कर सकते हैं ओके चिल्डरन जो आज हमने one to seventy dots को join किया फिर फिश में भी color किया अभी हम करेंगे हमारी square line notebook में number name number name करने वाला है one four fourteen so write down today's date and cw here यहाँ पर हम लिखेंगे n-u-m-b-e-r number and a-m-e name one four fourteen कौन सा number name लिखने वाला है number name one four fourteen यहाँ पर लिखेंगे one four fourteen dash f o u r four t e e and ten one four fourteen f o u r t e e and ten fourteen यहाँ पर एक x square छोड़ के लिखेंगे one four fourteen f o u r t e e and fourteen one four fourteen dash f o u r t e e and fourteen x square छोड़ के यहाँ पर लिखेंगे one four fourteen one four fourteen f o u r t e e and fourteen one four fourteen F-O-U-R-T-E-E-N 14 So children, write down number name 1-4-14 F-O-U-R-T-E-E-N 14 And complete your page Okay children, bye bye Take care See you in the next class Have a nice day See you in the next class